हेलो एवरिवन, वेलकम तो स्टेडी वित मानक, आज की इस लेक्चर के अंदर हम एलिफेंट रिजर्ब्स एड कोरिड़ इन इंडिया एंड वर्ड देखने वाले हैं, ठीक है, कि एलिफेंट रिजर्ब्स कहां कहां इंडिया के अंदर मिलते हैं और किस प्रकार की पर जाती प्रकार की इस लेक्चर के अंदर मिलते वाले हैं, ठीक है, या फी अर्थ पर सबसे बड़ा मेमल्स या नि इस्तनपाई हैं, वो सबसे बड़ा इस्तनपाई को है? एलिफेंट है, जो ये 12 अगस्त एलिफेंट है, सलिब्रेट किया जाता है, वो 2012 के अंदर लॉंच किया गया था, ठीक है? एलिफेंट है, वो इनकी प्रेगनेंशी टाइम है, वो सबसे ज़्यादा एलिफेंट का उपता है, तो 22 महिने लगते हैं इनकी प्रेगनेंशी को कम्प्लीट होने में, मतलग कि, दो साल के अंदर, एक बच्चा ये, या फिर एक या दो जितने होंगे, वन टाइम प्रेगनेंट होने हैं, ठीक है ना, फिमेल की उपर, एवरी फोर तो फाइफ येर्स, ठीक है ना, लीड बाइफेंट जो भी ये फिमेल एलिफेंट होता है, इनका ग्रूप होत इसी के अंदर पिसली बार पूछा भया या था, ठीक है फ्रेंट, अब देखते हैं टाइप ओप एलिफेंट, एशन एलिफेंट होते हैं और अफिकन आलिफेंट, दैर आर थ्री सब स्पेसी जो एशन एलिफेंट की, पहली है सुमात्रा, सुमात्रा, इंडियन और स्री ल करनाट का, तो इंडिया के अंदर लगबग 1 by 4th elephant है, वो करनाटक के अंदर ही मिल जाएंगी अपर, ठीक है ना, आयूचेन रेट लिफेंट इनकी, ये इंडेंजर्ड के अंदर है, आयूचेन के अंदर, और wildlife protection act है, उसके अंदर, schedule first के अंदर है, ठीक है, और site के अंदर, append appendix 1 के अंदर है, अब हम देख लेटे हैं, अफ्रीकन elephant के बारे में, ठीक है फ्रेंट्स, अफ्रीकन elephant की दो सब species है, अफ्रीकन elephant, the savannah, और bush elephant, या फिर forest elephant, forest elephant को wildlife elephant भी कहते हैं, ठीक है, wild elephant भी, ठीक है, और IOCN red list के अंदर, vulnerable categories के अंदर है, difference between Asian elephant and African elephant, Asian elephant are smaller than African elephant, के छोटे होते हैं और इनके येर्गान ए और अपकथ जयर 노टा पड़े होते हैं घृटा मिठैंट के उनकी ट्रॉट फिके ना कूछ seaky a तस्क ग्रोव होती है जबकि जो अफ्रिकन एलिफेंट है उनके मेल और फिर्मेल दोनों की तस्क ग्रोव होती है अब हम देख लेते हैं इंडियाज इनिसेटिव पर कंजर्वेशन ओप एलिफेंट गज यात्रा नेशन वाइड याट्रा को लॉट्ज किया गए था और उसके बाद पहले देखते हैं तो प्रोजेक्ट एलिफेंट जो 1992 के अंदर लॉट्ज किया गए था एक सेंटरली स्पोंसर्ड इसकी में जिसके अंदर स्टेट और सें दिविजन है उसके अंदर उडिसा गोर्वेंट ने लॉंच किया था जिसके अंदर शीड़ होंगे वह कास्ट करके एक बोलव कोंगे सेंटर फीड करतेंगे और जो फूड इसके वज़े से मेन येड़िफेंट कम होंगे ठीक है जो एक दूसरा है इनिसिटिव जिसके अं परकार को मतलब डाइरेक्ट डाइरेक्शन दी कि वही आप इसके समंदित भी कुछ है रूल से डेगुलेशन मना हो और जो नए हाइवे बनते हैं उनके साथ में इसका भी यूज होना चाहिए कि राइट टू पासेज भी नहीं बोलना चाहिए ठीक है ना तो इसके हिसाब से अब जो नए रोडवे बनेंगे हाइवे बनेंगे तो उनके अंदर क्या उनके साथ में क्या होगा कि हर हाइवे पे जैसे कि अभी जो पहले कुछ की ताइम पहले अभी थोड़े माई ने पहले नितिन गडगरी ने जो मिनिस्टर और टांस्पोर्ट आई गए उन्होंने बताया था कि अब जो भी नया हाइवे बनेगा उसके साथ में एनिमल्स के लिए कोरिडोर बनाए जाएगा ताकि एनिमल्स आराम से आ जा सके और मैन और एलिफेंट या फिर मैन और एनिमल्स का कॉंफ्लिक्ट कम होए ब्रेंट ठीक है अब हम देख लिएते हैं अगला प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट रिहेब जिसके अंदर रिदूजिंग अलिफेंट हुमन अटेक यूजिंग बीज हैज बीन लॉंच्ट इन करनाटक नागरोल नेशनल पार्क और नागरोल ताइगर इजर ठीक है कि अगला इनिसिट्यूब फार्ती मेरे साथी एक एंपेंट लॉंच्ट प्रोजेक्ट रिएब एक सब्सक्राइब अंदर अंदर अगला इनिसिट्यूब हाती मेरे साथी एक केंपेंट लॉंच्ट बाइ स्यूब इनिसिट्यूब दर इनिसिट्यूब ऑप दOneेटी मेरे साथी यह वह जनासे माइ्ड सब्सक्राइब था इनिसेट्यूब नर्घूर, सीट्व, प्रोज भीसा फिडेटिश जयरेक्त है इनिसिट्यूब 2003 के अंदर लांच किया गया था is an international calibration that trends in information related to illegal killing of elements from across Africa and Asia यह भी ध्यान रखे कि यह अफरीका और एसिया के अंदर ही है ठीक है जो यह माइक प्रोग्राम रन किया गया है वो अफरीका और एसिया और एसिया और अफरीका के अंदर ही है क्या यह भी सई होता है ठीक है ना तू मॉनिटर एफेक्टिवनेर्स अप ट्रेल्ट कंजर्वेशन एफर्स ठीक है आगे देखते हैं elephant corridor the very first elephant reserve was the sing-boom elephant reserve of जारकन जो first elephant reserve इंडिया के अंदर कोचित किया गया था वो sing-boom elephant reserve जारकन वाला ठीक है और जो elephant की census होती ही इंडिया के अंदर वो every five year से होती है ठीक है यह life census के data 2017 के तो 2022 के अंदर नई census आएगी उसके बाद में हम वो data जो होगा देख लेंगे सबसे ज्यादा जैसा कि मैंने पिछले slides के अंदर बदाया था कि one by fourth इंडिया के अंदर जो elephant मिलते हैं वो करनाटक के अंदर इनकी संक्या है छे जार कुनबच्चास अंदर रेवच 179 के अंदर रेह 5706 को तो थ्रीक नाम हमें याद रखना है करनाटक असांस के करनाटक असां म केरल करम हम आगे देखते हैं माइक साइट सेन इंडिया जो यह माइक प्रोग्राम चला गया था इसके टेहतर इंडिया के अंदर टोट अब हम इंडिया की देख रहे हैं चिरांग रिपू है वह आसाम के अंदर है देहिंग पटगाई है आसाम के अंदर है इस्टन डुआर से वेस्ट बंगाल के अंदर है देमोली अरुनाचल प्रदेश गारो हिल्स मेगालाई मयोर्बंच उडिसा मैसूर करनाटक नीलगिरी त उत्राखंड वाइनाड केरला ठीक है यह जो मैप दे रहा है इसके अंदर सभी की लोकेशन दे रखिए आप इनको नौर्थ से साउथ इस्ट से वेस्ट एक बार लोकेशन को देख लेंद्स ठीक है अब हम देखते हैं जो एलिफेंट रिजव है इंडिया के अंदर कौन-क अब हम पहला जो नौर्थ वेस्ट लेंडिस्केप है जो उत्राखंड और उत्रप्रदेश के अंदर आता है शिवाली के अलिफेंट रिजव है जो उत्राखंड के अंदर है उत्रप्रदेश एलिफेंट रिजव है वो उत्तरप्रदेश के अंदर है इस्ट सेंटर लेंड ब्हुत फिरुपृ म्योडर्बंज एलिफेंट महानाधी एलिफेंट टामभलपूर हूँ बीकृसय को HR इंदर फिर Clockाष पूर्ड मों 8 गया मचानदर है वहाँ के जो पुरेट एरिया में जो लोग रह रहे थे उन्होंनों प्रोटेश्ट प्रोटेस्ट स्थाड कि आ क्यों कि स्थेट ने इसके एरिया को कम करने के प्लान लेक्ट तरकिके कामाहिंंग सानित्पूर लेन्ड इस्केफ है準備 अरनाचल प्रदेश के अंदर ए असाम के अंदर है चीन दीहिंग पदकाई ये instruction are और अरणाचल प्रदेश के अंदर सौथ अरणाचल एलिफेंट रिजर वे असाम के अंदर काजिरंगा कार्भी एंगलों एलिफेंट रिजर वे दंशिरी लोइंग एलिफेंट रिजर वे वो आसाम के अंदर थी के काजिरंगा दंशिरी नागालेंड के अंदर इंटा की एल मार जाए स्था लाट है और मेंगा हेले किसली लिएक घ्षा सmesan नीलगी के नदर लाट है करनाटक और तक करी स्था यह के करला के अंदर जो ब्रोर्मगीरी और निलगीस्roe फाड़ी ≠ record करनाटक तमिलनाडू और केरल नीलगिरी अलग है ब्रह्मगिरी नीलगिरी का पूरी एरिया को लेके हम बनाते हैं तो अलिफेंट रिजव बनता ठीक है नीलगिरी की हाइस पीक चोटी कौन सी है कमेंट वो उसने कमेंट करके बताया ठीक है अब देखते केरला के अंदर वाय अब हम देखते हैं अन्ना मलाई नीलियाम पैती हाई रेंज लेंडिसके तमिलनाडू के अंदर है अन्ना मलाई एलिफेंट रिजव एलिफेंट रिजव एलिफेंट रिजव पेरियार अगस्ते मलाई लेंडिसके वो केरल और तमिलनाडू के अंदर पेरियार एलिफेंट एलिफेंट रिज़र हाली में इसी को ताइगर रिज़र भी बनाया गया था तो धोजार इक्षण के अंदर ठीक है इसका नाम भी यार एक बार आप अपनी मेप के अंदर लोकेट करें ताकि फ्रेंट्स आपको इजिली याद हो जाए वीडियो को लाइक करें एर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे एक बार आप प्रेंट्स आपको मिलता आपको मिलता रहे प्रेंट्स आपको मिलता रहें जाए वीडियो के वीडियो करें